हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Taruwar Garden चैनल में। मैं मरुभूमि राजस्थान से, और आज हम बात करने वाले हैं इस खूबसूरत इंग्लिश रोज़ के बारे में। ये अंग्रेज़ी गुलाब है जिसमें एक साथ बहुत सारी कलियां खिलती हैं और छोटे-छोटे बहुत सारे फ्लावर्स आते हैं। कई कलर्स में मिलता है, लेकिन मुझे ये पसंद आया। ये लास्ट ईयर मैंने पसंद किया था, लेकिन मुझे फिर मिला नहीं है लेट विंटर में, तो अब इस सीज़न में मैं अभी इसे लेकर आया हूँ। आज हम जानेंगे इसे हम पॉट में कैसे लगाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम soil mix बना लेते हैं। इसमें हम थोड़ी सी ले लेंगे गोबर की खाद और ले लेंगे एक अच्छी मिट्टी। ये मिट्टी नींव की खुदी हुई है, जो बेसमेंट वगैरह खुदता है, तो मैंने इसे, इसमें कंकर वगैरह थे तो मैंने इसे हटा लिया था, इसमें से कंकर वगैरह, और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे हम। कई बार मिट्टी के अंदर या खाद के अंदर बहुत सारे आ, कुछ कीड़े वगैरह रह जाते हैं, तो उसको मिटाने के लिए पेस्टिसाइड है, हम इसे थोड़ा सा लेकर स्प्रिंकल कर देंगे। मैं कई जो पॉट लगाता हूँ अथवा रिपॉट करता हूँ उसमें थोड़ा सा इस पेस्टिसाइड को मिला देता हूँ ताकि जो कीड़े वगैरह हैं वो मर जाएं। हम एक पॉट लेंगे, ये पॉट समथिंग वन फुट का होगा, और इस पॉट को लेकर हम इसके ड्रेनेज होल में छोटा सा एक कोई मिट्टी का कोई टुकड़ा हो या पत्थर का कोई टुकड़ा हो उसे हम रख देंगे, पर रखें ऐसे कि उसमें पानी निकल सके। सबसे पहले थोड़ी सी मिट्टी डालते हैं, हमेशा ही ध्यान रखिएगा, और मिट्टी डालने पर उसे अच्छे से दबा दें, थोड़ी सी मिट्टी डालकर। एक्चुअली क्या होता है, कई बार अपन मिट्टी भर देते हैं और प्लांट लगा देते हैं, जब हम पानी इसमें डालते हैं तो पानी नीचे ड्रेनेज होल से सारा निकल जाता है। वो इसीलिए होता है क्योंकि हम मिट्टी को दबाकर नहीं लगाते हैं। तो शुरुआत की मिट्टी को दबाकर लगाएं, उसके बाद थोड़ी सी और मिट्टी डालें, प्लांट बॉल को रख दें। यदि इसमें उसकी रूट्स जड़ें बाउंड हो रही हों उसे थोड़ा सा खोल दें और सारी मिट्टी बंद कर दें उसको अच्छी तरह से। और पैक करने के बाद गमले में इसे थोड़ा सा हाथ से दबा दें। ये प्लांट हमारा तैयार हो गया। समय पर वाटरिंग करें। शुरुआत में मेरी एक आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो मैं अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग कह रहा हूँ कि इसे सिक्स डेज़ तो आपको नीचे रखना है। मतलब अगर छत पर नहीं रखना है या फिर आपको बाहर भी नहीं रखना है, इसको तेज़ धूप में नहीं रखना फ़िलहाल, क्योंकि अभी हमारे राजस्थान में देखो काफ़ी तेज़ धूप है। हाँ, सुबह सुबह का एनवायरनमेंट थोड़ा थोड़ा ठंडा हुआ है, लेकिन धूप ज़्यादा है। पानी डालकर इसे अच्छे से रख दे जब तक नीचे से पानी ना निकल जाए, और सूखने के बाद ही पानी डालें।
और गाइज़, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। हम आप हमारा सपोर्ट कीजिए। मैं ऐसी वीडियोस आपके पास लेकर आता रहूँगा समय-समय पर। और तब इसमें और फ्लावरिंग आ जाएगी तो मैं इसको वापस से दिखाऊंगा। अगर इसमें कोई पुराने फ्लावर्स हों तो उसको हटा सकते हो आप, पत्तियाँ वगैरह उसको कट सकते हो आप। और अच्छे से कटिंग वगैरह करके एक बारी करें, रोज़ रोज़ कटिंग नहीं करें। कुछ लोग हैं जो बार बार हर रोज़ कभी पत्ती हटाते हैं, कभी फ्लावर हटाते हैं, कभी उसकी स्टिक को कट कर देते हैं। इससे प्लांट स्टॉक में आ जाता है, जो कि अच्छा नहीं है। अभी कर लीजिए, क्योंकि अभी ये स्टॉक में आ चुका है, क्योंकि एक थैली से अपन ने दूसरे उसमें लगाया है पॉट में, बड़े वाले में। तो जो भी डेड हेडिंग आपको करनी है वो अभी कर लीजिए आप। उसके बाद आपको तब तक नहीं करनी जब तक इसमें कोई नई फ्लावर आकर वो ख़राब ना हो जाए। यदि कोई फ्लावर उगने के बाद ख़राब हो जाते हैं तो आप इसे एक अच्छी सी कैंची की, जो शार्प आपके पास सीजर्स हो, उससे आप इसे कट कर सकते हैं। और इसके अंदर बनाना फर्टिलाइज़र डालें आप। और मैंने बनाना फर्टिलाइज़र बनाया भी हुआ है, बहुत दिनों से रखा हुआ है, वो मैं डालता रहता हूँ। और अभी मैं अपनी छत पर किचन वेस्ट से ऑर्गेनिक मैन्योर तैयार कर रहा हूँ, वो मैं अभी बाद में दिखाऊंगा आपको। तो लाइक करना ना भूलिएगा guys, thank you so much.